चार फरवरी को जो एग्ज़ाम हुआ है allen का asat का, उसका रिजल्ट आना शुरू हो गया है। कुछ सेंटर्स का आ गया है, कुछ का भी नहीं आया है। तो वही चेक करने का वही तरीका है, allen dot A C dot in पे आप जाओ और जैसे यहाँ पर दिख रहा है इसको बंद करो, यहाँ asat में आओ, asat result पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो ये asat पे क्लिक करोगे, asat result यहाँ पे आप क्लिक करो, ठीक है, तो यहाँ पे आपको दिखा देगा चार फरवरी 2024 की डेट आ रही है। देखो पिछले जितने asat हुए हैं सबकी डेट्स आ रही हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे आप चार फरवरी का अपना एप्लीकेशन फॉर्म नंबर यानी रोल नंबर डालना, नाम डालना, कैप्चा डालना और अपना रिजल्ट आप चेक कर लेना। अभी ये जो एक्सेप्ट सेंटर देहरादून, अलवर, बीकानेर, उदयपुर, रांची, कोटा, बिहार, यूपी, इनका भी नहीं आया, वो भी धीरे धीरे तक आ जाएगा। मोस्ट प्रॉब्ली कल शाम तक, टुमारो इवनिंग तक सबका रिजल्ट आ जाएगा। ठीक है, तो आपकी कितनी स्कॉलरशिप आई, कितने मार्क्स एक्सेप्ट कर एक्सपेक्ट कर रहे थे, अगर आप हमें बता पाओगे तो बहुत अच्छा लगेगा और उसमें ये भी समझ आ जाएगा कि इनका क्या पैटर्न रहता है स्कॉलरशिप देने का। अगला जो asat है, जैसे कुछ बच्चे पूछ रहे थे अगला asat कब होगा, तो आप इसमें भी बड़े आराम से देख सकते हैं। यहाँ से आप जाओ ASAT Allen scholarship admission test पे क्लिक करो, ठीक है, किसी भी सेंटर का देख सकते हो। जैसे आप allen dot A C dot in खोलते हो तो वो सारी चीज़ें कोटा सेंटर की दिखाता है। देखो यहाँ भी दिखा रहा है अट्ठारह फरवरी 2024 आ रही है अगले asat की डेट, और ये अभी थोड़ा सा खुलने में I think time ले रहा है, तो मैं आपको इसी पे जब तक ये ओपन हो मैं आपको बता देता हूँ। Eighteenth, eighteenth Feb 2024 है अगले asat की डेट, और ये जो मुझे लग रहा है वो काफ़ी सभी ऑलमोस्ट सभी क्लासेस के लिए है, क्योंकि अब क्या होगा ना, जैसे मैंने आपको पहले बताया था, अब ये होगा कि जो asat की डेट्स आएंगी उसमें हो सकता है कुछ asat ट्वेल्थ पास के लिए ना हो, कुछ हो सकता है टेंथ टू इलेवेंथ के लिए ना हो, कुछ हो सकता है नाइन, नाइन टू टेंथ के लिए ना हो। लेकिन ये जो अभी अट्ठारह फरवरी वाला आप देख रहे हो ये सबके लिए दिखा रहा है, एटलीस्ट कोटा सेंटर में तो सबके लिए दिखा रहा है। तो आपको जिस भी सिटी में एडमिशन लेना है, जिस सिटी में एडमिशन लेना है, ठीक है, उस सिटी को यहाँ से सेलेक्ट करना है। मैं बार बार वीडियोस में बताता हूँ, आप जिस सिटी के allen में एडमिशन लेना चाह रहे हो, सपोज आपको जो है ना पटना में लेना है, तो आप यहाँ पटना पे क्लिक करो। पटना पे क्लिक करोगे तो पटना का allen का खुल जाएगा और उसके asat में चेक करो कि आपके यहाँ पर कब है। मोस्ट प्रोबेबली, मोस्ट प्रोबेबली इसमें भी अठारह को दिखाएगा ही, है ना, लेकिन जो ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन है वो आपको अपनी सिटी वाले पेज से ही मिलने वाली है। जो आपका पर्टिकुलर सिटी जिसमें पढ़ना चाह रहे हो उसका जो पेज है वहां पे जाके asat की डेट चेक करो। और सपोज जैसे अभी मैं आपको बताऊं कि चार तारीख की डेट के बाद अभी फोर्थ को एग्जाम हुआ, उसके बाद सीधे एटीन्थ की डेट दिखा रहा है। इससे पहले भी बीच में एक संडे पड़ रहा है, I think eleventh को संडे पड़ेगा, ठीक है, तो इलेवेंथ को संडे पड़ेगा, तो हो सकता है कि आपकी allen के सेंटर में, आपकी सिटी वाले सेंटर में या जहां पढ़ना चाह रहे हो वो इलेवेंथ को भी asat हो। तो एक बार जो लोकल सिटी है वहां पर भी जाके, वहां पर जाके क्या उनके कॉन्टैक्ट नंबर लेके वहां पे भी बात करके पूछ लो कि सर आपके यहाँ पे asat किस डेट में है। तो अभी ये थोड़ा सा मुझे लगता है allen की वेबसाइट asat का रिजल्ट आया तो थोड़ी सी वो चल रही है, स्लो चल रही है। तो मैंने आपको बता दिया है कि अपना सेलेक्ट, सेंटर सेलेक्ट करो सिटी, और वहाँ पे जाके देख लो ASAT कब है और अपना फॉर्म भर दो। और मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि अगर आपके पास अभी टाइम है तो इसको फैब में दो और अप्रैल के बैचेस के लिए एडमिशन ले लो, ठीक है। तो रिजल्ट हमको कमेंट में कोशिश करना अपना बताने की। All the best.